पुलिस ने घटना स्थल का निरीक्षन करने के बाद शव को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है पुलिस मामले की जाच कर रही है आपको बता दें कि मैनपुरी जन्पद के बेवर थानाक शेत्र के ग्राम किली निवासी विध्वा शारदा देवी 76 वर्ष की आधी रात को हत्या कर दी गई शारदा देवी अपने पुत्रों मंजेश वसंजेश के साथ घर में रहती थी जबकि अन्य दो बेटे बबलू दिल्ली में और चंदन ससुराल में रहता है बताया गया है कि रविवार की रात बेघर के बरामदे में मच्छरदानी लगा कर सो रही थी घर के बाकी के सदस्य मकान की उपरी मंजिल में सो रहे थे रात में एक देड़ बजे के लगभग परिजनों द्वारा मामले की जानकारी हुई गृद्धा का शव चारपाई पर पड़ा था रात में ही पुलिस को मामले की जानकारी दी गई सुचना पर पहुची पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेजा है वही सुबह पुलिस अधीकशक बिनोद कुमार द्वारा मौके पर पहुचकर घटना की जानकारी जुटाई गई फोरिंग से टीन द्वारा घटना स्थल पर पहुचकर जाच की गई है जिला मैनपुरी से अमिद कौशिक की विशेश रिपोर्ट क्या गटना होई तो हमको नहीं पता दुटे थे अमको बाद में उटा रहा थे हुआ तो कब पता लगा यह पता लगा आसे लगव तीन साड़े तीन वह यह दो बजे की लगव बीज मैं से पता चला जो खतम हुए वो कौन थी आपकी दादे थी किसी रंजिश थी नहीं कुछ नहीं अच्छा आपका नाम क्या है तो क्या नाम है आपका क्या बात हो गई तो कुछ ने संजा को खवाय पिला के लेटी लिटा दिया तो प्र लेटी रही और हम लोग अब उठे चार बजे तब देखा कि में चर्दानी से पायर बाघर ला टामने लोगां के उने मिदेवन कई के लाउं भी तर अंदर कदे तो तेरो कि अमा अमा वे उठीन आए तो तब बाद में अन्देर हो तो तब बाद में बाटरी अटरी जलाएक देगी तब उन खून परा तो बैसे नाम क्या थ अच्छा नाम क्या है किली किली यह थाना बेवर के किली पकोरा गाउं है जहां एक 70 वर्षी ब्रध मैला है सारदा देवी यह अपने घर की बरामदे में शो रही थी तो रात में किसी अग्यात बेक्तिद्वारा इनके गले में धारदार हतियार से चोट पहुचाई गई है जिसमें इनकी इम्रतु हो गई है इनके लड़के मंजेश की तहरीर पर 302 का अभयोगपन जिकत किया गया है बाड़ी का पंचायतनावा पोस्मार्टम कराया जा रहा ह और घटना के अनवरण के लिए तीन टीमों का घठन किया गया है जिसमें हमारी स्वाट सर्मिलांस और थाने की पुलिस लगी हुई है इसका सीख अनवरण किया जाएगा